कपड़ा तेरे बाप का, आग तेरे बाप की, तेल तेरे बाप की, तो जलेगी भी तेरी बाप की। इस डायलॉग को अब आदिपुरुष के makers ने बदल दिया है। हमारे और आपके विरोध करने के बाद अब शायद आदिपुरुष वालों को थोड़ी अक्ल आई है, या यूं कह लीजिए कि वो लोग डर गए हैं, घबरा गए हैं, तो उन लोगों ने इस फिल्म के डायलॉग्स को बदल दिया है। अब इस डायलॉग को बदलकर आग तेरी लंका की, कपड़ा तेरी लंका का, तेल तेरी लंका का और जलेगी भी तेरी लंका कर दिया गया है। और भी कुछ डायलॉग्स हैं जिनको बदल दिया गया है। जो डायलॉग था कि मेरे एक सपोले ने तुम्हारे शेषनाग को लंबा कर दिया, अभी तो मेरे पास पूरा पिटारा भरा पड़ा है, इस डायलॉग को बदलकर अब मेरे एक सपोले ने तुम्हारे शेषनाग को समाप्त कर दिया, जो लंबा वर्ड था उसको हटाकर समाप्त कर दिया गया है। एक डायलॉग था कि जो हमारी बहनों को छेड़ेगा हम उनकी लंका लगा देंगे, इस डायलॉग को बदल दिया गया है। नया डायलॉग है कि जो हमारी बहनों को छेड़ेंगे हम उनकी लंका में आग लगा देंगे। एक डायलॉग है जिसमें एक तुच्छ राक्षस हनुमान जी को बोलता है कि तू अंदर कैसे आया, तू जानता है कि मैं कौन हूं। इस डायलॉग को बदल दिया गया है। तुम अंदर कैसे आए, तुम जानते हो कि मैं कौन हूं। तो जहां जहां तू था वहां वहां तुम लगा दिया गया है, और जहां जहां भी तू तड़ा करके बातें करी गई थी उसको तुम कर दिया गया है। तो ये कुछ फेरबदल है जो कि डायलॉग्स में करे गए हैं। लेकिन बात ये उठती है कि आपने डर के मारे डायलॉग तो बदल दिए, लेकिन क्या आपकी मूल भावना बदली है? क्या आपकी विचारधारा बदली है? क्या आप अभी भी ये मानते हैं कि हनुमान जी भगवान नहीं है, सिर्फ भक्त है, उनको भगवान हमने बनाया है? क्या आपके मन में, क्या आपके दिल में रामायण के प्रति वो प्रेम है कि नहीं? ये एक बहुत बड़ा सवाल है आदिपुरुष के makers के ऊपर। खैर, बात करें अगर कमाई की तो ये फिल्म का बंटाधार हो चुका है। तो मंडे को इस फिल्म ने 16 करोड़ रुपए कमाए, जिसमें हिंदी वर्जन में इस फिल्म ने 8.5 करोड़ रुपए कमाए और तेलुगु वर्जन में इस फिल्म ने 7 करोड़ रुपए कमाए। तो कुल मिला के इसने कमाए 16 करोड़ रुपए मंडे को। और पांचवें दिन यानी कि ट्यूसडे को इस फिल्म ने 10 करोड़ रुपए कमाए, जिसमें से हिंदी वर्जन में इसने 5.5 करोड़ रुपए कमाए और तेलुगु वर्जन में इसने 5 करोड़ रुपए कमाए। और बात करें अगर वेनसडे की, तो वेनसडे को इस फिल्म ने कमाए 7 करोड़ 25 लाख, महज 7 करोड़ 25 लाख, जिसमें हिंदी वर्जन में इसने 3 करोड़ 80 लाख रुपए कमाए और तेलुगु वर्जन में इसने 3 करोड़ रुपए कमाए। तो कुल मिला के इसने अभी तक 255 करोड़ रुपए की कमाई करी है ऑल ओवर इंडिया में, सारी भाषाओं को मिलाकर, हिंदी, तमिल, तेलुगु, मलयालम, कन्नड़ा, सारी भाषा को मिलाकर इस फिल्म ने महज 255 करोड़ रुपए की कमाई ही करी है। इस फिल्म का बजट है 700 करोड़ रुपए। अब 700 करोड़ वाली बजट सिर्फ 255 करोड़ रुपए की कमाई करेगी, तो सोचिए कितनी बड़ी फ्लॉप फिल्म साबित हुई है ये। ये फिल्म अपना बजट भी निकाल नहीं पाएगी। अरे बजट छोड़ो, ये फिल्म 300 करोड़ का आंकड़ा भी पार नहीं कर पाएगी all over India box office collection के मामले में। खैर, ये सब होने के बाद Manoj muntashir, जो आजकल सुर्खियों में हैं, जिनको लोग भर भर के गालियां बक रहे हैं और भी बहुत कुछ है, उन्होंने अपने Twitter हैंडल पर एक बहुत बड़ा चिट्ठी लिखी है, एक बहुत बड़ा ट्वीट लिखा है, जिसको आज हम एक्सपोज करने वाले हैं, क्योंकि इस ट्वीट के अंदर माफी कम विक्टिम कार्ड ज्यादा खेला गया है और ऐसा लग रहा है कि Manoj muntashir कुछ और ही दिखाना चाहते हैं अपने ट्वीट के माध्यम से। आइए जरा इस ट्वीट को पढ़ते हैं। तो मनोज जी लिखते हैं, राम कथा से पहला पाठ जो कोई सीख सकता है वो है हर भावना का सम्मान करना। <laughs> क्या मजाक करते हो मनोज भाई साहब, क्या मजाक करते हो आप। आपने किसकी भावना का सम्मान किया? आपने लाखों करोड़ों सनातनियों की भावना को आहत किया है। सम्मान करना तो बहुत दूर की बात है। खैर आगे चलते हैं। सही या गलत समय के अनुसार बदल जाता है, भावना रह जाती है। भाई साहब, सही और गलत कभी भी समय के साथ नहीं बदलता। सही हमेशा सही रहता है और गलत हमेशा गलत रहता है। श्री राम सही थे, सही है और सही रहेंगे। रावण गलत था, गलत है और गलत रहेगा। तो सही और गलत समय के साथ नहीं बदलता। क्या लिख रहे हो यार, कौन से नशे करके तुमने ये ट्वीट किया भाई साहब। खैर आगे बढ़ते हैं। आदि पुरुष में चार हजार से भी ज्यादा पंक्तियों के संवाद मैंने लिखे, पांच पंक्तियों पर कुछ भावनाएं आहत हुई है। ओहो हो, आपने तो हमारे ऊपर एहसान कर दिया चार हजार पंक्तियां लिख के। किसने कहा था आपसे पंक्तियां लिखने को? मत लिखते। और पांच पंक्तियां जो आपने लिखी है वो आपने क्या लिखी है, आप खुद पढ़ सकते हो उन पंक्तियों को। और आपने वो पंक्तियां हमारे भगवानों से बुलवाई है, शर्म है कि नहीं आपको? फिर ये लिखते हैं, उन सैकड़ों पंक्तियों में जहां श्री राम का यशगान किया, मां सीता के सतीत्व का वर्णन किया, उनके लिए प्रशंसा भी मिलनी थी जो पता नहीं क्यों नहीं मिली। भाई साहब, आपने जो पाप किए हैं ना, उसने आपकी प्रशंसा को ढक दिया। अगर आप ठीक से डायलॉग लिखते, सही डायलॉग लिखते, तो आपको हर जगह प्रशंसा मिलती। लेकिन आपने जो पाप किया है, जो जघन्य अपराध किया है, वो डायलॉग्स लिख के, उसके लिए आपकी जो प्रशंसा थी वो पाप में बदल गई। मेरे ही भाइयों ने मेरे लिए सोशल मीडिया पर अशोभनीय शब्द लिखे, वही मेरे अपने जिनकी पूज्य माताओं के लिए मैंने टीवी पर अनेकों बार कविताएं पढ़ी, उन्होंने मेरी ही मां को अभद्र शब्दों से संबोधित किया। ये बात बिल्कुल गलत करी है जिसने भी करी है। कभी भी गलती चाहे किसी की भी हो, उसके मां बाप को गाली देने का हक किसी को नहीं है। किसी के भी माँ बाप को गाली देने का हक किसी को भी नहीं है। आपको अगर विरोध करना तो आप मनोज का करिए, लेकिन आप उनकी माँ बहन को गाली नहीं दे सकते। खैर आगे बढ़ते हैं। मैं सोचता रहा मतभेद भी तो हो सकता है, लेकिन मेरे भाइयों ने अचानक इतनी कड़वाहट कहां से आ गई कि वो श्री राम का दर्शन भूल गए, जो हर माँ को अपनी माँ मानते थे। शबरी के चरणों में ऐसे बैठे जैसे कौशल्या के चरणों में बैठे हो। पता नहीं क्या क्या कहना क्या चाहते हैं, मुझे नहीं पता कौन सा विक्टिम कार्ड प्ले कर रहे हैं। हो सकता है कि तीन घंटे की फिल्म में मैंने तीन मिनट कुछ अपनी कल्पना से ज्यादा लिख दिया हो, लेकिन आपने मेरे मस्तक पर सनातन द्रोही लिखने में इतनी जल्दबाजी क्यों की, मैं जान नहीं पाया। एक वजह दो भाई साहब, एक वजह दो। चलो ठीक है, मानते हैं कि आपने तीन घंटे की फिल्म में तीन मिनट गलत चीजें लिख दी, लेकिन उसके बाद जो आप इंटरव्यू में आकर सफाई देने में लगे हो, आपने क्या एक बार भी माफी मांगी? बार बार आप हर चैनल पे आ रहे हो और सफाई देने में लगे हो कि इसके पीछे ये वजह है, इसके पीछे ये वजह है। इस वजह से लोग आपको ट्रोल कर रहे हैं। आप ही वो शख्स होना जो ये बोलते हो कि हनुमान भगवान नहीं है, हनुमान भक्त है, उनको हमने भगवान बनाया। अगर आप ऐसी ऐसी बातें करोगे तो बताओ आपको लोग ट्रोल करेंगे कि नहीं करेंगे?
और ये वही लोग हैं जो आपको सर आंखों पर बिठाते थे, ये वही लोग हैं जो आपके प्रशंसक थे, अब वो आपके विरोधी बन गए क्योंकि आपने काम ही ऐसे करे हैं। क्या आपने जय श्री राम गीत नहीं सुना, शिवोहम नहीं सुना, राम सिया राम नहीं सुना? आदि पुरुष में सनातन की ये स्तुतियां भी तो मेरी ही लेखनी से जन्मी है, तेरी मिट्टी और देश मेरे भी तो मैंने ही लिखे हैं। तो भाई साहब आपने बहुत बड़ा एहसान कर दिया हमारे ऊपर। हम क्या आपके सामने साष्टांग दंडवत प्रणाम कर दे? जो आपने सब लिखे थी ना, जो आपने गाने लिखे थे, तेरी मिट्टी में मिल जाऊं, देश मेरे, इन्हीं गानों की वजह से आपको लोगों ने सर आंखों पर बिठाया, आपको इतना अप्रिशिएट किया। और अब ये वही लोग आपको सर आंखों से जमीन पर लेके आएंगे क्योंकि आपने जो कांड किया है ना, ये सब उसी का किया धराया है जो आपको मिल रहा है। मुझे आपसे कोई शिकायत नहीं है, आप मेरे अपने थे, हैं और रहेंगे। हम एक दूसरे के विरुद्ध खड़े हो गए तो सनातन हार जाएगा। हैं भाई साहब, सनातन ना आज का नहीं है, सनातन मुझसे पहले का, आपसे पहले का, हमारे दादाओं से पहले का, कई सैकड़ों लाखों करोड़ों साल पहले का है। सनातन कभी नहीं हार सकता, ना कभी हारेगा। आपने बोला कि हम एक दूसरे के विरुद्ध हो जाएंगे, हम लोग एक दूसरे के विरुद्ध नहीं है, हम लोग सब आपके विरुद्ध है, हम लोग सब आपके डायरेक्टर ओम राउत के विरुद्ध है, हम लोग सब आदि पुरुष बनाने वालों के विरुद्ध है, क्योंकि आप सब लोगों ने हमारी रामायण का मजाक उड़ाया, आप सब लोगों ने हमारे आस्था को ठेस पहुंचाई है, इसलिए हम सब एक दूसरे के नहीं, आप लोगों के विरुद्ध है, क्योंकि आप लोग सनातन के विरुद्ध है। आइए बात समझ में। हमने आदि पुरुष सनातन सेवा के लिए बनाई है, जो आप भारी संख्या में देख रहे हैं और मुझे विश्वास है आगे भी देखेंगे। ओहो हो, आपने सनातन सेवा के लिए बनाई है तो टिकट फ्री कर दो उसकी। चलो खैर, आप ये कहां कर पाओगे। आपने अगर सनातन सेवा के लिए फिल्म बनाई थी ना, तो आप हर जगह ये गुणगान नहीं करते कि इस फिल्म ने पहले दिन इतने करोड़ रुपए कमा लिए, इस फिल्म में इतने करोड़ रुपए कमा लिए। आपका ये दिखाना कि इस फिल्म ने कितने करोड़ रुपए कमा लिए, ये दिखाता है कि आप सिर्फ मनी माइंडेड हो, आपको सिर्फ पैसे कमाने से मतलब है कि आपकी फिल्म ने कितने पैसे कमाए और आप लोगों को कितना प्रॉफिट हुआ। सिर्फ ये कोई सनातन सेवा नहीं है, ये खुद की सेवा करी है आपने श्री राम का नाम इस्तेमाल करके। और जो आप दिखा रहे हो ना कि आपकी फिल्म ने इतने कमा लिए उतने कमा लिए, कि इतिहास की सबसे पहली फिल्म जो रामायण के ऊपर बनी थी वो थी राम राज, जो कि 1943 में आई थी, जिसका बजट था महज 5 लाख रुपए और इस फिल्म ने कमाए थे 60 लाख रुपए। सोचिए, 5 लाख में बनी इस फिल्म ने 60 लाख रुपए कमाए, अपने बजट से 12 गुना ज्यादा। और अगर कैलकुलेट करें हम आदि पुरुष के लिए, तो आदि पुरुष का बजट है 700 करोड़ रुपए और 700 करोड़ का 12 गुना होता है 8400 करोड़ रुपए। तो क्या आपकी फिल्म 8400 करोड़ रुपए कमा सकती है? कभी जिंदगी में नहीं कमा सकती। आपकी फिल्म तो हजार करोड़ भी नहीं कमा सकती। अरे हजार करोड़ छोड़िए, आपकी फिल्म आपकी फिल्म का बजट नहीं निकाल सकती। इतनी बड़ी फ्लॉप साबित हुई है कि वो फिल्म जो 1943 में आई थी, जिसका बजट 5 लाख रुपए था, राम राज्य, उसने 60 लाख रुपए की कमाई करी। यह है ताकत सनातन की, यह है ताकत श्री राम की, यह ताकत है हनुमान की, यह ताकत है रामायण की। फिलहाल इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को शेयर कीजिएगा, अपनी राय comment बॉक्स में जरूर दीजिएगा। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।